Hello everyone, this is Karan and I welcome all of you to my YouTube channel. तो आज हम कंटिन्यू करने वाले हैं अपनी plus four marks guaranteed series for NEET 2023 और आज हम करने वाले हैं भाई atomic structure. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। मैं तो कहता हूँ चार से आठ मार्क्स आप लेकर जा रहे होंगे इस वीडियो से, तो पूरा एंड तक बने रहना। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना, मेहनत बहुत लग रही है तो नीट एस्पिरेंट्स को सबको शेयर कर दो, ठीक है। एकदम एंड तक सुनना, कोई भी डाउट आता है कमेंट सेक्शन में डाल देना, मैं आपको आंसर कर दूंगा, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करूंगा मैं भाई क्वांटम नंबर्स से। क्वांटम नंबर्स हमारे पास चार क्वांटम नंबर्स होते हैं। कितने होते हैं भाई? हमारे पास होते हैं चार क्वांटम नंबर्स। चार क्वांटम नंबर्स कौन कौन से होते हैं भाई? एन होता है, एल होता है, एम होता है, एस होता है। एन होता है, एल होता है, एम होता है, एस होता है। पहला आते हैं भाई एस एन वाले पे। पहला एन। एन क्या होता है यार? Principal quantum number. क्या होता है? Principal quantum number. मैं थ्योरी नहीं पढ़ाऊंगा, मैं सिर्फ वो पढ़ा रहा हूँ जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। इससे हमें क्या क्या पता चलता है? इससे हमें पता चलता है हमारा कौन सा ऑर्बिट है, कौन सा ऑर्बिट है। फिर हमें पता चलता है साइज के बारे में, साइज के बारे में। फिर हमें पता चलता है एनर्जी के बारे में, पता चलता है हमारे एनर्जी के बारे में, पता चलता है एनर्जी के बारे में, ठीक है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। देखना भाई, अब अगर हमारा अगर हमारा n बढ़ेगा, अगर हमारा n बढ़ेगा, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर बढ़ेगा, तो हमारा साइज बढ़ेगा, मतलब हम ऑर्बिट भी इंक्रीज होते जा रहे हैं। ये न्यूक्लियस है हमारा, ये हमारा first orbit, second orbit, third orbit. ये n is equal to one, ये n is equal to two, ये n is equal to three, ठीक है। n बढ़ेगा हमारा साइज बढ़ता जाएगा, और n बढ़ेगा तो एनर्जी भी बढ़ती जाएगी, एनर्जी भी बढ़ती चली जाएगी, ठीक है, एनर्जी भी बढ़ती चली जाएगी। समझ में आया एकदम बढ़िया से। दूसरा जो क्वांटम नंबर होता है भाई उसको बोलते हैं एल। एल होता है हमारा एजीम्यूथल क्वांटम नंबर। क्या होता है? क्या होता है? Azimuthal quantum number, quantum number. अब ये हमें बताता क्या क्या है? बताता हमें तीन चीजें हैं। पहला तो बताता है हमें शेप, पहला बताता है हमें शेप, ठीक है। बेसिकली हमें सबशेल के बारे में इन्फॉर्म करता है, ये हमें इन्फॉर्म करता है अबाउट सबशेल। शेल के अंदर सबशेल होते हैं, सबशेल के अंदर ऑर्बिट्स होते हैं। फिर से बोलो, शेल के अंदर सबशेल होते हैं, सबशेल के अंदर ऑर्बिट होते हैं। दूसरा बताता है हमको angular momentum, angular momentum of orbital. बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, बच्चे आधे से ज्यादा यहाँ पे गलती करते हैं। कैसे करते हैं मैं आपको आगे दिखा रहा हूँ, बिल्कुल बने रहना। एंगुलर मोमेंटम ऑफ ऑर्बिटल या फिर angular momentum of an electron in an orbital, ठीक है, कुछ भी बोल लो। तीसरा हमारा होता है एंगुलर नोड्स, एंगुलर नोड्स, ठीक है। अब L की वैल्यू क्या होती है? सबसे प्यारी बात होती है भाई, L की वैल्यू क्या होती है यार? L की वैल्यू होती है जीरो से लेके n minus one तक। L की वैल्यू होती है जीरो से लेके n minus one तक। एग्जाम्पल लेते हैं भाई, अगर हमारे पास n zero है तो, तो L की वैल्यू क्या होगी भाई? जीरो से ही स्टार्ट है, जीरो से ही रहेगी, है ना।
सॉरी एन की वैल्यू अगर वन है, एन की वैल्यू अगर वन है, सॉरी अगर एन की वैल्यू वन है, अगर एन की वैल्यू वन है, मुझे एल जीरो बताना था, सॉरी, अगर एन की वैल्यू वन है तो एल क्या होगा भाई, जीरो, ठीक है, जीरो। इसको बोलते हैं भाई एस सबशेल। क्या बोलते हैं, एस सबशेल। ये स्फेरिकल होता है। कैसा होता है भाई, स्फेरिकल होता है। अब देखना n is equal to two है तो एल की वैल्यू क्या होती है, जीरो से लेके, तो पहला तो जीरो हो गया, और एन क्या था, टू, टू माइनस वन मतलब वन, तो जीरो और वन। हमारे पास दो सबशेल हैं, दो सबशेल है, ठीक है, दो सबशेल है। और जीरो करस्पॉन्ड करता है भाई एस को, वन करस्पॉन्ड करता है पी को, टू करस्पॉन्ड करता है डी को, और थ्री करस्पॉन्ड करता है एफ को। L is equal to zero correspond करता है एस सबशेल को, L is equal to one correspond करता है पी सबशेल को, L is equal to two correspond करता है डी सबशेल को, और L is equal to three correspond करता है एफ सबशेल को। समझ में आया? ये नहीं आया। अब देखो यहाँ से क्वेश्चन कैसे उठता है, मान लो मैंने, अच्छा अभी दिखाता हूँ, चलो। अब थर्ड जो हमारा क्वांटम नंबर आता है वो आता है मैग्नेटिक क्वांटम नंबर्स। क्या आता है? Magnetic quantum numbers, magnetic quantum number, not numbers, number. इसको हम एम एल दिखाते हैं, एम एल, या फिर एम से भी बोल सकते हो, ठीक है। अब ये क्या बताता है भाई? <clears throat> ये बताता है हमें ओरिएंटेशन ऑफ ऑर्बिटल्स। मैं तो सीधे सीधे बोलता हूँ यार, ऑर्बिटल के बारे में बताता है, भूल जाओ सारी थ्योरी, ऑर्बिटल के बारे में बताता है। ज्यादा पूछते हो तो यार ओरिएंटेशन। अब देखना इसकी वैल्यू क्या होती है भाई, इसकी वैल्यू होती है माइनस एल से लेके प्लस एल, माइनस एल से लेके प्लस एल, या फिर उल्टा लिख लो, या फिर उल्टा लिख लो, उल्टा तो मैं आसानी रहेगी याद करने में, या चलो वैसे ही ठीक था, या चलो वैसे ही ठीक था, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है यार, वैसे ही ठीक था, वैसे ही ठीक था, माइनस एल से लेके प्लस एल, बढ़िया बात। अब ध्यान से सुनना यार, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। मान लो, मान लो मेरी एल की वैल्यू है जीरो, जो मैंने बोला था एस सब शेल। अब इसके लिए एम की वैल्यू क्या आएगी, माइनस एल चाहे प्लस एल कुछ भी ले लो तो जीरो ही रहेगी। तो ये हो गया हमारा एस ऑर्बिटल, मतलब, मतलब एक एस सबशेल में एक ही एस ऑर्बिटल है हमारा, ठीक है। अब देखना, अब हमारा एल इज इक्वल टू वन है जिसमें बोलते हैं हम पी सबशेल। अब एम एल क्या होगा, माइनस एल मतलब माइनस मतलब माइनस वन, फिर जीरो आएगा, एक बढ़ाता चलना है, बढ़ाता चलना है, अब वन, ये आ गया माइनस एल, ये आ गया प्लस एल, तो यहाँ पे हमारे रुक गए। मतलब कितनी वैल्यूज आ रही हैं, तीन, तो हमारे पास थ्री पी ऑर्बिटल्स आते हैं, थ्री पी ऑर्बिटल्स। जैसे कि होता क्या है, ये रहा P X P Y P Z. समझ में आ रही है बात, बढ़िया से एकदम, बहुत बढ़िया। अब हमारे पास भाई L is equal to two है, मान लो, मान लो तो डी सबशेल।
D subshell, D subshell. समझ में आ रही है? बहुत बढ़िया बात है। देखना एम एल क्या आएगा, minus two, minus one, zero, plus one, plus two. कितने आ गए? पांच ऑर्बिटल्स डी वाले। समझ में आया? एफ के लिए निकालो भाई, एफ के लिए निकालो तो क्या आ जाएगा? एफ के लिए आ जाएगा माइनस थ्री से लेके प्लस थ्री, तो आ जाएगा सेवन ऑर्बिटल्स। बेसिकली हमारे नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स कितने आते हैं? अगर मैं नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स की बात करूं, नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स की बात करूं तो वो आता है टू एल प्लस वन। बहुत इंपॉर्टेंट, टू एल प्लस वन। कितने ऑर्बिटल आएंगे? वो आएंगे टू एल प्लस वन, और उसके क्वांटम नंबर्स क्या होंगे? माइनस एल से लेके प्लस एल होंगे। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। जो हमारा फोर्थ, फोर्थ हमारा क्वांटम नंबर होता है, मुझे ये हटाना पड़ेगा यहाँ से पूरा। जो हमारा फोर्थ क्वांटम नंबर होता है, जो हमारा फोर्थ क्वांटम नंबर होता है, जो हमारा फोर्थ क्वांटम नंबर होता है वो होता है हमारा spin quantum number, spin quantum number. इसकी खाली भाई दो ही वैल्यू होती है, इसको तुम एस से दिखाते हो या फिर एम एस से दिखाते हो, या फिर एम एस से दिखाते हो। इसकी दो ही वैल्यू होती है, या तो हमारा एम एस होता है प्लस हाफ या तो हमारा एम एस होता है माइनस हाफ। इसको हम ऐसे दिखा सकते हैं और इसको हम ऐसे दिखा सकते हैं, ठीक है, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज की तरह। अब देखना एक और बात, एक और बात, एक और बात, वन ऑर्बिटल में, वन ऑर्बिटल में मैक्सिमम तुम रख सकते हो टू इलेक्ट्रॉन्स। कितने रख सकते हो भाई? दो electrons with opposite spin, with opposite spin. मतलब क्या है कहने का सर? कहने का सर मतलब ये है, मान लो ये हमारा एस ऑर्बिटल है, एक डब्बा है, एक डब्बे में कितने लोग रहेंगे भाई? दो लोग रहेंगे। अगर एक ऐसा है तो भाई एक ऐसा रहेगा, क्योंकि दोनों की लड़ाई रहती है आपस में, दोनों की लड़ाई रहती है। मान लो पी ऑर्बिटल है, मान लो पी ऑर्बिटल है तो ऐसे रहेगा, तीन थे ना पी ऑर्बिटल, एक खाने में दो, एक खाने में दो, एक खाने में दो, तो कितने आ सकते हैं? सिक्स इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। समझ में आया? समझ में आया? बिल्कुल आया, बहुत बढ़िया से आया होगा, ठीक है, बहुत बढ़िया से आया होगा, मैंने सिखा दिया। अब इनसे क्वेश्चन कैसे आता है भाई, इनसे क्वेश्चन कैसे आता है, इनसे क्वेश्चन कैसे आता है? मान लो पूछेगा कौन से क्वांटम नंबर्स अलाउड नहीं है, नॉट अलाउड, कौन से quantum numbers not allowed, not allowed quantum numbers, कौन से क्वांटम नंबर्स अलाउड नहीं है। एग्जाम्पल दिखाता हूँ, एग्जाम्पल मान लो मैंने बोला n is equal to zero, L is equal to zero, m is equal to zero, ठीक है। बी मैंने बोला भाई n is equal to one, L is equal to one, है ना। तीसरा मैंने बोला n is equal to one, L is equal to zero, m is equal to zero, है ना। अब मैंने चौथा बोला n is equal to two, two, L, n is equal to two, L is equal to two, m is equal to one. फिर मैं ई बोल रहा हूँ आपका n is equal to two, l is equal to one, m is equal to two. कौन सा क्वांटम नंबर अलाउड नहीं है? पांच छठा एग्जांपल ले लेते हैं भाई, n is equal to two, l is equal to one, m is equal to one और s is equal to one. कौन सा क्वांटम नंबर अलाउड नहीं है? जल्दी से बताना, जल्दी से बताना, एकदम बढ़िया से देखते हैं यार। देखो हमारे लिए लिमिट्स क्या होती हैं भाई, n हो गया, l होता है हमारा जीरो से लेके n माइनस वन और m होता है हमारा माइनस एल से प्लस एल, और s होते हैं हमारे दो ही value, plus half minus half. फिर से देखो n हमारा कुछ भी हो सकता है जो कि वन से स्टार्ट करेगा, वन से स्टार्ट करेगा, ठीक है, नेचुरल नंबर। L होता है जीरो से स्टार्ट करेगा और n माइनस वन तक जाएगा। M होता है हमारा माइनस एल से स्टार्ट करेगा और प्लस एल तक जाएगा, और s की दो ही वैल्यूज होती है, माइनस हाफ प्लस हाफ। अब देखना n is equal to zero क्या अलाउड होता है यार? नहीं, नेचुरल नंबर से स्टार्ट होता है, नहीं अलाउड नहीं है, ठीक है। N is equal to one ये तो अलाउड है, but L is equal to one, L कितना जाएगा भाई? अगर L कितना जाएगा, L अगर n वन है तो L क्या आएगा? तो जीरो ही आएगा बस, तो ये भी अलाउड नहीं है, नहीं है। अब n वन है तो L जीरो अलाउड है, बिल्कुल अलाउड है, बिल्कुल अलाउड है। अब अगर L जीरो अलाउड है तो m क्या होगा? माइनस एल से प्लस एल, मतलब जीरो ही, तो ये भी अलाउड है। N is equal to two, तो L कितना जा सकता है भाई? L जाएगा जीरो और वन, L टू नहीं जा सकता, नहीं अलाउड है। इधर आओ, n is equal to two, तो L कितना जा सकता है? जीरो और वन, क्या ये अलाउड है? बिल्कुल अलाउड है। लेकिन m क्या जाएगा? माइनस वन से लेके प्लस वन, प्लस वन, तो टू अलाउड है? नहीं, नहीं अलाउड है। अब आ जाओ, n is equal to two, ठीक है, L कितना आएगा? जीरो और वन, ये अलाउड है। M is equal to कितना आएगा? माइनस वन से प्लस वन, ये भी अलाउड है। लेकिन S की वैल्यू क्या वन होती है क्या? नहीं होती यार, प्लस हाफ होती है या तो माइनस हाफ होती है, तो ये नहीं आएगा। समझ में आया एकदम? ऐसे बहुत आसान से क्वेश्चन आते हैं, बहुत आसान से क्वेश्चन आते हैं। आगे चलते हैं, बोहर्स थ्योरी के ऊपर चलते हैं। तीन ही चीजें हैं जो इंपॉर्टेंट है, थ्योरी में ज्यादा नहीं करा रहा। हमारा पहला कहता है यार स्टेशनरी ऑर्बिट्स हैं, मतलब अगर इलेक्ट्रॉन एक ऑर्बिट में घूम रहा है तो उसकी एनर्जी डिक्रीज नहीं करेगी, उस उस पर्टिकुलर ऑर्बिट में उसकी एनर्जी कांस्टेंट है। दूसरा कहता है यार क्वांटाइजेशन, वो कहता है इलेक्ट्रॉन के पास सारा एंगुलर मोमेंटम नहीं हो सकता, वही होगा जो इस इक्वेशन को फॉलो कर रहा है, M V R is equal to N H upon two pi, N H upon two pi. यहाँ पे एन क्या है भाई? हमारा ऑर्बिट है या फिर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है। क्या है यहाँ पर? प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है। और एच क्या होता है भाई? एच होता है हमारा प्लैंक्स कांस्टेंट। क्या होता है? Planck's constant. अब यहाँ पे कुछ चीजों की बात कर लेते हैं यार, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात करनी है मुझे। हाँ, अगर आपसे बोला जाए, अगर आपसे बोला जाए angular momentum of an electron.
ठीक है, या तो बोला जाए इन ऑर्बिट, या तो बोला जाए इलेक्ट्रॉन का एंगुलर मोमेंटम, या बोला जाए ऑर्बिट, तो आप करोगे भाई M V R is equal to N H upon two pi. ठीक है, बोला जाए आपसे एंगुलर मोमेंटम ऑफ ऑर्बिटल या फिर of an electron in orbital, orbital मतलब ऑर्बिटल की चर्चा कर दे, बस वो चर्चा कर दे ऑर्बिटल की, तो क्या करोगे भाई under root L L plus one H upon two pi. ये दोनों डिस्टिंग्विश करना बहुत जरूरी था मेरे लिए, <clears throat> ये दोनों डिस्टिंग्विश करना मेरे लिए बहुत जरूरी था। अब प्लैंक्स कांस्टेंट की वैल्यू होती है भाई six point six two five into ten to the power minus thirty four joule second. कितनी होती है ये रही। वैसे वो ऑर्बिटल का नहीं बोलेगा, इलेक्ट्रॉन इन ऑर्बिटल ही बोलेगा, क्योंकि करेक्ट एक्चुअली में यही है, करेक्ट एक्चुअली में यही होता है, इलेक्ट्रॉन का एक ऑर्बिटल में और इलेक्ट्रॉन का एक ऑर्बिट में बहुत डिफरेंस है, बहुत डिफरेंस है। और पूछ ले इस कंडीशन को बोलते क्या है, इस कंडीशन को बोलते हैं क्वांटाइजेशन कंडीशन। समझ में आया? बहुत बढ़िया। अब तीसरा जो पोस्टुलेट कहता है यार, तीसरा पोस्टुलेट कहता है E two minus E one is equal to H nu. कि अगर मान लो एक इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन है जो इस एक एनर्जी लेवल से दूसरे एनर्जी लेवल पे जा रहा है, तो वो जो एनर्जी है उसको निकालेगा, उसको निकालेगा, वो कहलाता है माइनस एच न्यू। ज्यादा एनर्जी वाला माइनस कम एनर्जी वाला is equal to H nu. बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट देखना यार। एनर्जी किसमें है? जूल्स में। एच न्यू में क्या होता है? एच होता है प्लैंक्स कांस्टेंट, एच होता है प्लैंक्स कांस्टेंट, मैंने अभी बताया, मैंने अभी बताया, that is six point six two five into ten to the power minus thirty four joule second. और ये न्यू क्या है भाई? न्यू होता है फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी जिसे बोलते हैं सेकेंड इनवर्स या फिर हर्ट्ज। ठीक है, अब इसको तुम ऐसे लिख सकते हो या फिर ऐसे भी लिख सकते हो, E two minus E one is equal to H C over lambda, H C over lambda, जहां पे एच क्या है भाई? प्लैंक्स कांस्टेंट फिर से है, सी क्या है भाई? Speed of light, speed of light three into ten to the power eight metre per second, और लैम्डा क्या है भाई? फिर से वेवलेंथ। भाई बहुत ज्यादा ध्यान रखना यार, यूनिट्स का बहुत ध्यान रखना, और इस पे नीट के काफी सारे पीवाईक्यूज आ रखे हैं, आप उठाओगे प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस आपको दिखेंगे बहुत सारे, ठीक है, बहुत सारे दिखेंगे। अगले टॉपिक पे चलते हैं। बहुत सारे इंपॉर्टेंट फॉर्मुलेज हैं जो आपको ध्यान रखने हैं, ठीक है, जो हम बोहर्स थ्योरी से डिराइव करते हैं, हम आपको डिराइव करके देते हैं, मॉडर्न फिजिक्स में भी आपको पढ़ते हो आप ये चीज कि एनर्जी, एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है यार? एनर्जी का फॉर्मूला होता है आपका minus thirteen point six Z square by N square electron volt.
जहां पे Z क्या आपका एटॉमिक नंबर लिख के चलते हो आप, और N होता है आपका ऑर्बिट, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। अब ये माइनस साइन लगा है, इसलिए ध्यान रखना अगर n बढ़ेगा तो एनर्जी बढ़ेगी, बस ये याद रखना है, n बढ़ेगा एनर्जी बढ़ेगी क्योंकि माइनस साइन लगा है। अब मान लो आपको एक का एनर्जी दे देगा और आपको दूसरे का एनर्जी पूछ लेगा, तो आप क्या करोगे भाई, E two by E one is equal to minus Z two square by N two square upon minus Z one square by N one square. ये चीज करके आप क्वेश्चन को कर सकते हो, ठीक है। अच्छा v क्या है, वेलोसिटी। अगर वेलोसिटी की बात कर ले तो याद रखना velocity is directly proportional to z, inversely proportional to n। इसमें भी वही चीज करोगे भाई, v2 by v1 is equal to is equal to क्या करोगे बताओ भाई, z2 upon n2 upon z1 upon n1, ठीक है, ऐसे करके करते हैं। अब रेडियस में क्या होता है, radius is directly proportional to n square by z। इसमें भी सेम चीज करोगे अगर क्वेश्चन आ जाए। नीचे NEET 2022 का क्वेश्चन लगा है, देखो अभी कराएंगे, अभी कराएंगे, रुके रहो। NEET 2022 का क्वेश्चन लगा है नीचे, R, R is equal to this हो गया। अब एक और तरीके से कर सकते हो आप, R is equal to 0.529 n square by Z angstrom, unit बहुत इंपॉर्टेंट है। एक और चीज, जो बोहर्स रेडियस क्या होता है, बोहर्स रेडियस वो होता है आपका 0.529 एंगस्ट्रॉम या फिर 0.53 एंगस्ट्रॉम, वो होता है हाइड्रोजन एटम का फर्स्ट ऑर्बिट का रेडियस, हाइड्रोजन एटम का फर्स्ट ऑर्बिट का रेडियस। अब क्वेश्चन पूछा गया है radius of third Bohr orbit of lithium two plus, lithium two plus. अच्छा लिथियम कैसा होता है भाई, हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, तो लिथियम का एटॉमिक नंबर 3, तो Z इक्वल टू हम 3 मान लेते हैं, ठीक है, ठीक है। अब सुनना मेरे भाई, अब सुनना मेरे भाई, थर्ड बोहर ऑर्बिट मतलब n इज इक्वल टू क्या हो गया भाई, 3, Z पता है, 3 पता है भाई, R निकाल दो यार, R निकाल दो भाई, 0.529 इंटू थ्री का स्क्वायर बाय फिर से 3, सॉल्व कर देना, एंगस्ट्रॉम को कन्वर्ट कर लेना, आंसर आ गया। बहुत सिंपल, NEET 2022 का पीवाईक्यू आपके सामने है, समझ में आया। एक और चीज बता देता हूँ, जो बोहर्स थ्योरी है that is only applicable to hydrogen atom या फिर हाइड्रोजन लाइक एटम जिसके पास खाली 1 इलेक्ट्रॉन है। It is only applicable to those species जिनके पास खाली 1 इलेक्ट्रॉन होता है, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। आगे चलते हैं, लाइन स्पेक्ट्रम ऑफ हाइड्रोजन। हमारे पास हाइड्रोजन का स्पेक्ट्रम आता है, कैसे आता है, क्यों आता है, वो आपके पास समझने का भी टाइम नहीं है। बस इतना होता है यार कि एक आपको डायग्राम मैं सिखा देता हूँ, देखो चीज सिखाता हूँ। एक ऐसा होता है, एक होता है इनिशियल स्टेट और एक होता है, सॉरी, एक होता है इनिशियल Lyman Balmer Paschen Brackett Pfund Humphrey, Lyman Balmer Paschen Brackett Pfund Humphrey, Lyman Balmer Paschen Brackett Pfund Humphrey. किस पे आप वापस लौट रहे हो? वापस किस पे लौट रहे हो? वन पे लौट रहे हो तो कहां कहां से आ जाए? टू से आ सकते हो, थ्री से आ सकते हो, फोर से आ सकते हो। टू पे लौट रहे हो तो भाई थ्री से आ सकते हो, फोर से आ सकते हो, फाइव से आ सकते हो, ऐसे करना है। तो एन टू क्या हो जाएगा? बढ़ता चला जाएगा, एक बढ़ता चला जाएगा, लाइक टू थ्री, यहाँ पे एन टू हो जाएगा थ्री फोर समथिंग। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आता है, जो इंपॉर्टेंट बात आती है वो ये है कि लाइमन सीरीज किस में लाई करती है? लाई करती है भाई आपकी यूवी में। किस में लाई करती है? यूवी में। बाल्मर सीरीज, नीट का पीवाईक्यू भाई, नीट का पीवाईक्यू आ चुका है, यहाँ पे नजर स्क्रीन पर आ चुका है। विजिबल, विजिबल रीजन में लाई कर रही होती है, मैं दिख रही होती है, और बाकी की सारी हमारी आईआर में लाई करती है। आईआर क्या होता है भाई? इंफ्रारेड, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम होता है ना, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम। तो नीट का पीवाईक्यू था, ऐसी कौन सी सीरीज है स्पेक्ट्रम की जो विजिबल रीजन में लाई करती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम के? आंसर हो गया बाल्मर, आंसर हो गया बाल्मर, ठीक है। लाइमन लाई करता है किसमें हमारा? यूवी में, बाल्मर करता है विजिबल में, बाकी सारे करते हैं यार आईआर में। समझ में आया? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो यही था हमारा भाई आज का topic, most important topics atomic structure का। एक और इसका पार्ट करेंगे क्योंकि हमारा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हमारा जो मॉडर्न वाला पार्ट है, जो डी मतलब de Broglie wavelength, Heisenberg uncertainty principle, electronic configurations, वो सब कर रहे होंगे हम अगले वीडियो में। तो तब तक के लिए बने रहें चैनल पे, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें वीडियो को। अगर जो भी फीडबैक हो आपका टीचिंग का देख के डाउट हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में डाल देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned with chemistry with Karan.